अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब अल्लाह के फ़ज़ल से ठीक ठाक होंगे। आ, मेरा नाम डॉक्टर इमरान है और एक और वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। एंड आप देख सकते हैं कि आज मौसम कितना अच्छा है। आज धूप निकली है एंड लोग भी निकले हैं। मौसम थोड़ा सा गर्म है, टेम्परेचर अराउंड 20-22 डिग्री सेंटीग्रेड। तो जब टेम्परेचर थोड़ा गर्म होता है तो फिर <clears throat> ireland के लोग निकलते हैं पार्क्स में एंड वॉकिंग ट्रैक पे, एंड ये लोग इस मौसम को ज़्यादा इंजॉय करते हैं। ये ट्रली वेटलैंड्स बे है, यहाँ पे एक रेस्टोरेंट भी है, बच्चों के लिए पार्क भी है, एक वॉकिंग ट्रैक है और साथ में एक झील है जिसमें लोग इंजॉय करते हैं, यहाँ पे वॉक करते हैं, चाय कॉफ़ी पीते हैं और मज़े लेते हैं। अच्छा, आज आज मैं इस टॉपिक पे बात करूँगा कि मैं आ, कैसे ireland पहुँच गया और मेरी पहली जॉब कब हुई ireland में, क्योंकि इसमें इस बारे में कई जो लोग हैं उन्होंने पूछा है कि आपको ireland में जॉब कैसे मिली और जॉब सैचुरेशन बहुत है, ये है वो है। तो मैं अपनी कहानी आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है, तो आ, सुन ले आखिर तक। आ, ये आ, कहानी है 2018 की, ठीक है, 2018। और आ, उस वक्त मैं पाकिस्तान में जनरल मेडिसिन की ट्रेनिंग कर रहा था। सी पी एस पी की जो ट्रेनिंग है चार साल की, उसमें मैं ट्रेनिंग कर रहा था। तो 2018 सितंबर में मैंने I am M पास कर लिया। I am M जो जनरल मेडिसिन का जो मिड एग्ज़ाम होता है वो मैंने पास कर लिया। फिर मेरे जहन में ireland आ गया। उससे पहले मेरे जहन में ireland नहीं था, लेकिन मेरा एक सीनियर था जो सेम डिपार्टमेंट में काम करता था, वो ireland गया था C P S P scholarship programme पे। तो वैसे ही मेरे जहन में एक बात आ गई कि I am M तो फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर हो गया, अब क्यों ना ireland के लिए ट्राई किया जाए। मेरा एक दूसरा दोस्त था, वो दूसरा वार्ड दूसरे वार्ड में था, दूसरे मेडिसिन वार्ड में। तो आ, हमने एक साथ मिल के ये फ़ैसला किया कि हम ireland के लिए ट्राई करेंगे जो स्कॉलरशिप प्रोग्राम है, और इस प्रोग्राम के बारे में भी वीडियो में आगे बात करते हैं, ठीक है।
ऐसा है कि वो जो मैंने कई लोगों से बात की स्कॉलरशिप प्रोग्राम के बारे में, ireland के बारे में, लेकिन मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि मुझे किसी ने भी गाइड नहीं किया प्रॉपरली और आ, मुझे किसी ने इनकरेज नहीं किया, किसी ने गाइड नहीं किया प्रॉपरली, किसी ने मुझे सही डिटेल्स नहीं बताई एग्जैक्ट। लेकिन हर कोई कहता था कि बस ठीक है, गुजारा चल रहा है ireland में, ठीक है। मैं जब पैसों की बात करता था, लेकिन अक्सर हमारा वो होता है ना, इंटरेस्ट होता है कि पैसे कितने मिलेंगे, टाइम कैसे गुजरेगा, तो मुझे किसी ने एग्जैक्ट नहीं बताया और बस ये कहते रहे कि बस गुजारा चलता है, ठीक है। और साथ में ये भी कहा उन्होंने कि ड्यूटी बहुत मुश्किल है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा मुश्किल ड्यूटी होती है, तो यानी कि इनकरेजिंग बातें मेरे से किसी ने नहीं की, मुझे किसी ने इनकरेज नहीं किया, ठीक है। इन शॉर्ट बात यह है कि बस हमने फ़ैसला किया कि नहीं, हम ट्राई करेंगे ireland के लिए, ट्राई करने में क्या है। इसीलिए मैं आप लोगों से कहता हूँ कि ट्राई कर लें, ट्राई करने में आप अगर आप कर सकते हैं तो ज़रूर कर लें। तो मैं और फ्रेंड हम दोनों ने मिल के सबसे पहला हमारा जो स्टेप था वो आइल्ट्स था। और मुझे जिन सीनियर से मैंने बात की उन्होंने मुझे कहा था कि आइल्ट्स बहुत मुश्किल एग्ज़ाम है और पता नहीं तुम पास कर सकोगे कि नहीं, और अब तो टाइम भी कम है तुम्हारे पास, क्योंकि ये सितंबर की बात है एंड एप्लीकेशन जो C P S P scholarship के लिए एप्लीकेशन ओपन होती है वो दिसंबर में, ठीक है। तो तकरीबन दो तीन महीने थे मेरे पास। तो हमने स्टार्ट किया आइल्ट्स से 2018 सितंबर अक्टूबर। पहला आइल्ट्स एग्ज़ाम दिया, उसमें मेरा रिक्वायर्ड बैंड नहीं आया और इस एक मॉड्यूल में मेरे ख़्याल में स्पीकिंग में मेरे सिक्स आ गए, बाकी सिक्स पॉइंट फाइव। फिर हमने नवंबर में दोबारा दिया, उसमें भी मेरा वो रिक्वायर्ड बैंड नहीं आया आइल्ट्स में। उस वक्त ओ ई टी नहीं था पाकिस्तान में, तो आयल आपने आइल्ट्स ही करना था, हमने आइल्ट्स ही करना था। तो दूसरी बार भी जो आइल्ट्स रिक्वायर्ड बैंड है वो वो हमें नहीं मिला एग्ज़ाम में। लेकिन देखिए हमने अप्लाई कर दिया, ठीक है। अगस्त में जो एप्लीकेशंस ओपन होते हैं, आप लोग अगर सर्च करेंगे C P S P H S C scholarship programme, तो दिसंबर में एप्लीकेशंस ओपन होते हैं, ठीक है। उसमें different specialities, general medicine, surgery, paeds, orthopaedics, gynae, ये सारे स्पेशलिटीज़ में लोग आते हैं पाकिस्तान से C P S P scholarship programme पे। तो बात कहाँ तक पहुँच गई? हाँ जी, हमारे पास आइल्ट्स नहीं था। मैं और मेरा जो फ्रेंड था, हाँ, हमने अप्लाई किया, ठीक है, स्कॉलरशिप के लिए। जो डॉक्यूमेंटेशन थी वो भेजे, ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो हमने भेज दिए।
दिसंबर की बात है। हमें उम्मीद नहीं थी कि हमारी सिलेक्शन हो जाएगी, क्योंकि हम समझते थे कि हमसे बहुत अच्छे लोग अप्लाई करेंगे और उनके पास आइल्स भी होगा, एक्सपीरियंस भी ज़्यादा होगा, उनके सीवीज़ भी बेहतर होंगे, तो उनको चांस मिलेगा, हमें नहीं मिलेगा। लेकिन हमने फिर भी अप्लाई किया दिसंबर 2018 में, ठीक है। आइल्स नहीं था हमारे पास। तो एप्लीकेशन के बाद फिर जनवरी फरवरी फरवरी में I think उन्होंने जो स्क्रूटनी होती है, स्क्रूटनिंग एप्लीकेशंस की, वो मुकम्मल हो गई और और अनएक्सपेक्टेडली मुझे और जो मेरा फ्रेंड है, हमें ईमेल आ गई कि आप लोगों की सिलेक्शन हो गई है आ, जो स्क्रूटनिंग प्रोसेस में, उसमें आप लोगों की सिलेक्शन हो गई और अब आगे जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होगा। आगे इंटरव्यू था और डॉक्यूमेंटेशंस थे, ठीक है। तो ये अनएक्सपेक्टेडली ये फ़ैसला हुआ हमारे हक़ में और आ, हम खुश भी हो गए, एक्साइटेड भी थे, लेकिन एक डर भी था साथ में कि हमारे पास तो आइल्स नहीं है और हमने दो बार दिया था, उसमें हम कामयाब नहीं हुई, तो अब क्या होगा। लेकिन खैर हमने दोबारा कोशिश की और आ, मैंने इंटरव्यू दिया, मेरे फ्रेंड ने भी इंटरव्यू दिया, हम दोनों ने साथ इंटरव्यू दिया पेशावर सेंटर में, C P S P से, C P S P Peshawar centre में, और ireland से दो लोगों ने हमारा इंटरव्यू लिया, दो कंसल्टेंट थे ireland से, तो उन्होंने हमारा इंटरव्यू लिया। इंटरव्यू हो गया और इंटरव्यू के एक महीने बाद मुझे ईमेल आ गई कि आपकी सिलेक्शन हो गई है स्कॉलरशिप प्रोग्राम के लिए। ये मेरे ख़्याल में मार्च की बात है, मार्च 2019, ठीक है। मुझे ईमेल आ गई कि आपकी सिलेक्शन हो गई है। मैंने जब ईमेल देखा मुझे यकीन नहीं आया कि भाई मेरे पास आइल्स नहीं है, ओ ई टी नहीं है और मेरे मेरी सिलेक्शन हो गई है और जुलाई में मैंने जाना है ireland. उसमें सब लिखा हुआ था कि अब प्रोसेस स्टार्ट होगा और जुलाई में आपने ireland आके ज्वाइनिंग देनी है। आ, अब मुझे तो अल्हम्दुलिल्लाह इस बात पे यकीन है कि अल्लाह ने आपके लिए जो लिखा होता है वो हो जाता है। एंड uh, मैंने जो चाहे अल्लाह पाक ने मुझे दिया है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करूँ उतना ही कम है। और मैं आप लोगों को भी ये कहता हूँ कि हमेशा अल्लाह के शुक्रगुज़ार बंदे बन जाए तो आप लोगों को बहुत मिल जाएगा अल्लाह की तरफ से। तो खैर मेरी सिलेक्शन हो गई स्कॉलरशिप प्रोग्राम के लिए जनरल मेडिसिन में, two years training in Ireland, ठीक है। C P S P scholarship programme पे मेरी सिलेक्शन हो गई है। अब मेरे पास आ, वो नहीं है, आइल्स या ओ ई टी नहीं है। तो लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरा जो दूसरा फ्रेंड है उसकी सिलेक्शन नहीं हुई और वो मेरे से ज़्यादा इंटरेस्टेड था ireland में।
और ireland आने में वो ज़्यादा इंटरेस्टेड था, उसकी मेहनत ज़्यादा थी मेरे से। लेकिन फिर मैं दोबारा वही बात करूँगा कि जो अल्लाह को मंज़ूर होता है वही हो जाता है। तो मेरी सिलेक्शन हो गई, उसकी नहीं हुई। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरा जो फ्रेंड है वो अभी यूके में है। फिर वो तकरीबन छः महीने बाद, साल महीने बाद यूके चला गया, उसको वहाँ पे जॉब मिल गई। हाँ तो हाँ ये व्यूज़ भी देख ले साथ में। तो मेरी सिलेक्शन हो गई। फिर मैंने उनको ईमेल किया कि मेरे पास तो आइल्स भी नहीं है, और लेकिन उन्होंने मुझे कहा कि आपके पास एक महीना है, उसमें आप आइल्स क्लियर करें और अगर आपका आइल्स क्लियर हो जाता है तो फिर आपकी हम रजिस्ट्रेशन करते हैं और फिर प्रोसेस आगे बढ़ाते हैं एंड फिर आपने ireland आना है जुलाई में। तो मैंने आखिरी बार आइल्स दिया और वो इतना अच्छा नहीं हुआ। आइल्स जो एग्ज़ाम था मैंने एबटाबाद में दिया था, इतना अच्छा वो नहीं हुआ, लेकिन उसमें मेरा जो रिक्वायर्ड बैंड है ireland के लिए वो आ गया, वो भी अनएक्सपेक्टेडली। और आ, मैं इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसमें मेरा 7.5 बैंड आ गया और यू मेरा जो रिक्वायर बैंड की जो रिक्वायरमेंट थी वो भी पूरी हो गई। एंड uh, उसके बाद मैंने उनको ईमेल की और जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो गए आईएमसी रजिस्ट्रेशन का, उसके बाद मुख्तलिफ़ डॉक्यूमेंटेशंस, और फिर जुलाई थर्टीथ जून 2019 को मैं पाकिस्तान से ireland आ गया, डबलिन। ठीक है, ये मेरा पहला टूर था किसी भी बाहर मुल्क का, मैं इससे पहले कहीं भी बाहर नहीं गया पाकिस्तान से। तो चैलेंजिंग भी था, एक्साइटेड भी था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने करम किया और मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही अच्छा एक फ़ैसला था मेरा कि ट्रेनिंग के दौरान ही मैंने ireland के लिए अप्लाई किया और मेरी सिलेक्शन हो गई और अल्लाह ने रास्ता बना लिया। कैसे अल्लाह ने आ, मेरा रास्ता बना लिया वो आपने लोगों ने सुन लिया। और आ, कहने का मतलब ये है कि आप लोग अल्लाह पे तवक्कुल करें और उम्मीद रखें अच्छे की, तो इंशाअल्लाह आप लोगों के लिए बेहतर ही होगा जो होगा। ठीक है, तो यही मेरी कहानी थी 2018-2019 की। फिर 2019 में मैं जुलाई में मैंने स्टार्ट लिया। स्टार्ट में बहुत बहुत प्रॉब्लम्स थे, बहुत डिफ़िकल्टीज थी, समझ नहीं आ रहा था कि क्या है, क्या क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा, और बहुत मुश्किल थी, लैंग्वेज बैरियर भी था, और लेकिन काफ़ी सारी मुश्किलात थी, लेकिन फिर भी हम हम काम करते रहे। पहला साल ऐसा चो रहा, दूसरे साल फिर दूसरे हॉस्पिटल चला गया, वो इंतहाई बिज़ी हॉस्पिटल था लेटरकेनी, उसमें मैं मेडिकल रजिस्ट्रार और।
मेडिकल रजिस्ट्रार की जॉब मिल गई मुझे। एक साल S H O C P S P scholarship पे और दूसरी, दूसरा साल जो है उसमें मैं मेडिकल रजिस्ट्रार रहा। तो दो साल मैंने ireland में काम किया और वो दो साल मेरे काफ़ी टफ थे क्योंकि मैं नया था, सिस्टम नया था और पहले एस एच ओ की जॉब नहीं थी, फिर रजिस्ट्रार की जॉब नहीं थी, तो काफ़ी टफ टाइम था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह टाइम गुज़र गया। अभी वीडियो ज़्यादा लेंथी हो रही है तो मैं इसको कहूँगा कि ये पार्ट वन है, ठीक है। अब दो साल के बाद फिर क्या हुआ, फिर मैं पाकिस्तान गया या फिर ireland में ही रहा, उस इस पे बात करूँगा नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो ये तो दो साल की बात की मैंने कि कैसे C P S P scholarship मुझे मिल गई एंड uh, कैसे और कहाँ मैंने दो साल गुजारे। और दो साल के बाद अभी मेरा फोर्थ ईयर है ireland में, लेकिन मैं दो साल के बाद मैंने क्या किया वो मैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो देखते रहें इंशाल्लाह। आगे भी आप लोगों के साथ मुलाकात होती रहेगी। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।